नमस्कार दोस्तों, आप सही का the victory ADDA पे स्वागत है। आज की वीडियो में जो मैं बोलने वाला हूँ शायद आपको बुरा लगे, मगर मैं आपके भले के लिए बोलने वाला हूँ और कुछ जानकारी आपको ऐसे देने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे कल जो हुआ 21 दिसंबर 2022 को, जो कल BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL और एसआई स्टेनो का जो PHYSICAL हुआ और डीवी हुआ, उसके बाद मैं कुछ चीज़ें ऐसे बताने वाला हूँ एसआई स्टेनो के लिए। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, टेलीग्राम को जरूर जाना, वहाँ पर आपको पीडीएफ वगैरह मिलती रहती है, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लेना, हमारे ऐप THE VICTORY ADDA app को भी डाउनलोड कर लेना, वहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज वगैरह मिलती है। तो चलते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए कल हुआ क्या, कल हुआ, कल आपका पता है कल एचसीएम और एसआई स्टेनो, ठीक है, एसआई स्टेनो दोनों का कल क्या था, पीएसटी था और डीवी था, ठीक है, दोनों का था। HEAD CONSTABLE MINISTERIAL वाले को तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जाओ अच्छे से दो डॉक्यूमेंट दो, PHYSICAL दो, मैंने सब कुछ आपको प्रोवाइड कर रखा है। आप चैनल पे चले जाना, वहाँ बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी कल की, आप देख लेना, सारी वीडियो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मगर आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ एसआई स्टेनो के लिए। मैं बोल रहा हूँ कि आप पेपर देने मत जाओ, ठीक है, पेपर देने मत जाओ। कौन नहीं जाएगा? आपको पता है कि जो सीट है ना वो एसटी की सीट है, और एसटी क्या होता है, सबसे लो में आता है। जैसे यूआर हो गया, ओबीसी हो गया, ईडब्ल्यूएस हो गया, एससी हो गया और एसटी हो गया। अगर एसटी की सीट है 11 तो इसमें कोई भी फाइट नहीं कर सकता, कोई भी फाइट नहीं कर सकता, यानी कि सब रिजेक्ट हो। मतलब कल के दिन पे क्या हुआ, कल के दिन पे बीएसएफ ने क्या किया, जो भी एसआई स्टेनो वाले थे उन्होंने क्या किया, पहले बोला कि भाई अपने कैटेगरी वाइज अलग हो जाओ, जैसे जनरल वाले अलग हो जाओ, ईडब्ल्यूएस वाले अलग हो जाओ, ओबीसी वाले अलग हो जाओ, एससी वाले अलग हो जाओ, और एसटी वालों को अलग किया। बाकी एसटी वालों को छोड़कर जो जनरल वाले थे, ईडब्ल्यूएस वाले थे, ओबीसी वाले थे, एससी वाले थे, उनको बोला भाई तुम तो फेल हो। जाहिर सी बात है सच में फेल है वो। उनको साफ साफ कह दिया गया ये सीट जो है एसटी की रिजर्व है, एसटी की रिजर्व है, तुम यहां पर करने क्या आए हो। पहली बात तो गलती यहां पर बीएसएफ की भी है। बीएसएफ की गलती यह है कि अगर तुम एसटी की सीट निकाले हो तो इनसे फॉर्म, फॉर्म ही ना भरवाओ, इनका फॉर्म सबमिट ही ना हो। कुछ ऐसा तुम अपने वेबसाइट में जब करो फॉर्म फिलअप कर समय कि ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस वालों का एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहिए, मगर जब इन्होंने इसका फॉर्म एक्सेप्ट कर लिया है और यहां पर जब सेंटर पे कल गए बच्चे तो 11 सीट थे और बच्चे पहुंचे 200, और हर सेंटर की बात बता रहा हूं, इंदौर की बात बता रहा हूं, ठीक है, इंदौर में, और 200 के 200 बच्चों को रिजेक्ट कर दिया गया। बोले कि अभी हम आपको रिजेक्ट नहीं करेंगे, आप आए हो, आप आपका डीवी लेंगे, आपका PHYSICAL लेंगे, आपको PHYSICAL में फेल करेंगे। उसके बाद उनको एक रिजेक्शन स्लिप बनाई गई, आपने रिजेक्शन स्लिप टेलीग्राम पे देखी होगी, और उस-, उन्होंने किसी ना किसी पॉइंट में बना दिया, किसी को हाइट में बना दिया, किसी को चेस्ट में बना दिया, किसी को डॉक्यूमेंट में बना दिया, इस तरह करके उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। तो मैं ये बोलना चाहता हूं कि अगर आप एसटी हो, अगर आप एसटी हो तभी आप इसका एसआई स्टेनो के लिए जाओ। अगर आप जर्नल हो, यूआर हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, एससी हो, तो प्लीज आप मत जाओ, अपना पैसा बर्बाद मत करो, अपनी मेहनत बर्बाद मत करो। एसआई स्टेनो के लिए बोल रहा हूं, ठीक है। आप अगर HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के लिए तो जरूर जाओ, मगर एसआई स्टेनो के लिए जाने का कोई मतलब नहीं है, पैसा बर्बाद करना होगा। कल जितने ही बच्चे आए थे सब अपना पैसा बर्बाद किए। इतना दूर से ट्रेवल करके, कोई हज़ार किलोमीटर से आ रहा है, कोई 500 किलोमीटर से आ रहा है, सबका पैसा ज़्यादा ज़्यादा गया, किसी का 2000, किसी का 3000, ऐसे पैसा बर्बाद हुआ। ऊपर से इतनी ठंडी में ट्रेवल करना, इतनी देर में तो आप कुछ और काम कर लेते। तो मैं वही कहना चाहता था कि एसटी वाले कैंडिडेट जो हैं और एसटी वाले ही जाएं, उसके अलावा कोई ना जाए सेंटर पे, क्योंकि बाद में आपको रिजेक्शन ही झेलना पड़ेगा। तो आप जाना चाहते हो जा सकते हो, कोई बात नहीं। मैं तो एक बड़े भाई की तरह आपको राय देना चाहता था कि राय दे दूं, क्योंकि कल जो हुआ वो बताना भी जरूरी है आप सभी के लिए। तो वीडियो अच्छी लगा करे तो वीडियो को लाइक कर दिया करो। चैनल पे पहली बार आए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, टेलीग्राम से जुड़ जाना, वहाँ पीडीएफ मिल जाएगी, मिल जाएगी। टेली इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लेना, और सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कहीं आप जाने की जरूरत नहीं है, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ लिंक मिल जाएगा। और हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर लेना, वहाँ पर BSF HEAD CONSTABLE MINISTERIAL, SI steno और MINISTERIAL दोनों की टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी काफ़ी अच्छे रेट में। तो वहाँ पर जाके बाई करके आप टेस्ट सीरीज लगाना शुरू कर दो, क्योंकि अब रिटर्न की तैयारी भी करना बहुत जरूरी हो गया। तो अभी के लिए तो अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.